Hello everyone, Sharde mathematics में आपका स्वागत है। आज के इस Lecture में हम देखेंगे कि कैसे हम एक Polynomial को factorial notation के फॉर्म में लिखते हैं। तो इसके दो मेथड होते हैं, उन दोनों मेथड को ही हम इस वीडियो में देखेंगे। और factorial notation के बारे में डिटेल में मैंने आपको प्रीवियस Lecture में बताया है क्या होता है, क्या प्रॉपर्टी होती है उसकी। अगर आपने नहीं देखा है तो आप आई टैब पर क्लिक करके देख सकते हैं। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरा सपोर्ट करें, जिससे मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही वीडियो लाती रहूं। तो आइए अब बिना टाइम वेस्ट किए अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो क्या दे रखा है ये, express any given polynomial in factorial notation. कैसे हम एक Polynomial को factorial notation के फॉर्म में लिखते हैं। तो दो मेथड होते हैं, एक हमारा होता है Direct मेथड, फर्स्ट मेथड होता है ये हमारा, और एक हमारा होता है Synthetic method, डिवीजन मेथड भी कहीं कहीं बोला जाता है। तो दोनों मेथड को ही आज की हम इस वीडियो में देखेंगे। तो क्वेश्चन के थ्रू समझने की कोशिश करेंगे कि क्या है ये। क्वेश्चन है हमारा, express two x cube minus three x square plus three x minus ten and its differences in factorial notation, the interval of differentiation being unity. अब हमें एक Polynomial दे रखा है two x cube minus three x square plus three x minus ten. तो इसका हमें डिफरेंस और ये वाली जो Polynomial है हमारा, इसको हमें factorial notation की फॉर्म में लिखना है। और ये भी हमें दे रखा है साथ में कि जो इंटरवल ऑफ डिफरेंस है वो क्या है, बीइंग यूनिटी, यानी कि जो हमारी एच की वैल्यू है वो यहाँ पर कितनी दे रखी है, वन। अगर बीइंग यूनिटी का मतलब क्या होता है, जो इंटरवल डिफरेंस है इसका एच है, एच की वैल्यू कितनी हमारी वन है। तो ऐसे क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं, क्या स्टेप होता है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, हम लेट कर लेते हैं। लेट ये जो हमारे Polynomial दे रखा है इसको हम किस तरीके से लिख लेते हैं, पहले इसको उतार लेते हैं, two x cube minus three x square plus three x minus ten. अब कैसे लिखेंगे इसको हम, इसको लिख लेते हैं ए, एक कांस्टेंट टर्म है हमारा, फिर एक्स क्यू, इसको हम जब factorial notation के फॉर्म में लिखते हैं तो ये ब्रैकेट में आ जाता है, फैक्टोरियल, ये हमारा एक फैक्टोरियल फंक्शन बन जाता है जब हम इसकी पावर को ब्रैकेट में लिख देते हैं। तो हमेशा इसको ब्रैकेट में ही लिखना है आपको। तो और यहाँ पर जो टर्म है ये Polynomial है, ये ब्रैकेट में नहीं आता है, और जब हम यहाँ पर लाते हैं तो इसे हम ब्रैकेट में लिख देते हैं। माइनस, फिर देखिए, फिर आप यहाँ पर प्लस लिखिए, फिर प्लस क्या करेंगे, बी लिख देंगे, और यहाँ पर कितना है एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर लिख देंगे, एक्स की पावर टू ब्रैकेट में।
प्लस थ्री, फिर उसके बाद x की पावर वन ब्रैकेट में, सॉरी यहाँ पर c, और फिर इसके बाद हम लिख देंगे प्लस डी। ठीक है, तो इस तरीके से आपको ये लिख लेना है। ये लिखने के बाद हमारे यहाँ पर ये क्या है, ए बी सी और डी, ये हमारे क्या है, हमारे कांस्टेंट टर्म्स हैं। कांस्टेंट टर्म हम मान के चल लेते हैं इनको, ए बी सी डी को, तो ये हमारे कांस्टेंट टर्म है। अब जब इनको करेंगे तो पहले आप लिख दीजिए A B C D are constant. ठीक है, ये हमारे क्या है, कांस्टेंट टर्म है। अब हमें इनकी क्या निकालनी है, वैल्यू निकालनी है इन सब की। तो आपने देखो देखा पता ही होगा आपको, ए एक्स क्यू को हम किस तरीके से लिख सकते हैं, ए एक्स की पावर थ्री, हमने पढ़ा है प्रीवियस लेक्चर में एक्स की पावर एन फैक्टोरियल का मीन्स क्या होता है। सबसे पहले हम उतारते हैं एक्स, फिर एक्स माइनस एच, फिर एक्स माइनस टू एच और डॉट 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 ये कहाँ तक जाता है, एक्स माइनस एन एच, और यहाँ पर एच की जो वैल्यू है वो कितनी है, वन। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, एन की जगह थ्री है तो एक्स, फिर एक्स माइनस एच आता है तो एक्स माइनस वन, फिर x minus two h, x minus two, तो ये थ्री है तो यहाँ टू तक ही लेंगे, प्लस फिर इसको लिखेंगे बी, ये क्या हो जाएगा, एक्स, ये x minus one plus C, ये एक्स हो जाएगा और ये प्लस यहाँ पर हमारा हो जाएगा डी, प्लस डी नीचे लिख रही हूँ। ठीक है, तो इस तरीके से हमने लिख दिया है। अब हमें यहाँ पर क्या करना है, ए बी सी और डी की हमें वैल्यू फाइंड करनी है, इनकी वैल्यू निकालनी है इन कांस्टेंट टर्म की। तो इन कांस्टेंट टर्म की वैल्यू निकालने के लिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले एक्स की जगह ज़ीरो रख देते हैं, तो और इसको हम इक्वेशन फर्स्ट मान लेते हैं, put x equal zero in equation first. तो x की जगह ज़ीरो पुट करेंगे तो ये हमारा कितना हो जाएगा, देखिए ये आ जाएगा हमारा, और इस साइड भी रखेंगे, ये ये भी हम पूरा लेके चलेंगे, इसके इक्वल में चल रहा है टू एक्स क्यू, यहाँ पर लिख देती हूँ two x cube minus three x square plus three x minus ten, ये हमारे इसके इक्वल में है ही है। तो जब वैल्यू रखेंगे एक्स की जगह ज़ीरो तो इधर बचेगा माइनस टेन, यहाँ पर एक्स की जगह ज़ीरो, ये ज़ीरो हो जाएगा, बी वाला ज़ीरो, सी वाला ज़ीरो, सिर्फ यहाँ पर क्या बचेगा डी। तो हमारी जो डी की वैल्यू निकल कर आएगी वो कितनी आ गई, है हमारी माइनस टेन। अब हम क्या करते हैं, अगेन We put x equal, अब हम क्या पुट करते हैं, अब x इक्वल वन पुट कर देते हैं। हमें एक टर्म जीरो करना है तो x इक्वल वन पुट कर देंगे, फिर उसके बाद x इक्वल टू पुट करेंगे। हमें किसी भी तरीके से ए बी सी और डी की वैल्यू लानी है, तो पुट करते हैं x equal one in equation first. तो वन पुट करेंगे x की जगह, तो यहाँ क्या बचेगा हमारा, ये हो जाएगा टू, x की जगह वन पुट करना है, माइनस थ्री प्लस थ्री और ये हो जाएगा माइनस टेन। यहाँ पर x की जगह वन पुट करेंगे तो वन माइनस वन ये पूरा टर्म जीरो हो जाएगा, प्लस यहाँ पर x की जगह वन पुट करेंगे तो ये वाला टर्म जीरो हो जाएगा, प्लस बचेगा हमारा c और ये हमारा d। इसको सॉल्व करेंगे, थ्री से थ्री कट हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा माइनस एट इक्वल डी की वैल्यू c हम सेम लिख देंगे और डी की वैल्यू हमारी कितनी है माइनस टेन। ठीक है, तो c की वैल्यू यहाँ से जब हम निकालेंगे तो ये हो जाएगा माइनस एट प्लस टेन, तो ये हो जाएगा c इक्वल टू। तो c की वैल्यू हमारी कितनी आ गई टू और d की वैल्यू आ गई हमारी माइनस टेन। ये c और d की वैल्यू आ गई। ऐसे ही हम a और b की वैल्यू निकाल लेंगे। तो अब हम क्या पुट करेंगे, अब again we put x equal two in equation second. अब सेकंड इक्वेशन में, सॉरी फर्स्ट, अब फर्स्ट इक्वेशन में हम टू पुट करते हैं, तो टू पुट करेंगे तो हमारा ये कितना आ जाएगा, ये वाली इक्वेशन है, इस इक्वेशन में टू पुट करेंगे तो, तो हमारा होगा टू इंटू एट, एट हो जाएगा two into eight minus three into four plus three into two minus ten. और यहाँ टू पुट करेंगे तो ये वाला देखिए, यहाँ पे टू पुट करेंगे तो ये वाला टर्म ज़ीरो हो जाएगा। यहाँ करेंगे तो टू में से वन माइनस करेंगे वन, और यहाँ टू बी हो जाएगा, two b plus two c plus d. अब इन सब की वैल्यू रख देते हैं, ये सॉल्व होगा तो सिक्सटीन माइनस थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व प्लस थ्री टू ज़ा six minus ten equal two b plus c की वैल्यू कितनी है टू, तो ये हो जाएगा फोर, और डी की वैल्यू है हमारी माइनस टेन। इसको जब हम सॉल्व कर लेंगे तो कितना हो जाएगा हमारा ये सिक्स, माइनस टेन से आप डायरेक्ट माइनस टेन कट कर दो तो ये कट हो जाएगा। इधर हमारा हो जाएगा ये टोटल सिक्सटीन और सिक्स हमारा होगा सिक्सटीन और सिक्स ट्वेंटी टू, ट्वेंटी टू में से ट्वेल्व माइनस करेंगे तो हमारा कितना हो जाएगा टेन, और इस फोर को इस साइड ले जाएंगे इसको तो ये हो जाएगा सिक्स, तो सिक्स इक्वल टू भी हो जाएगा और बी की वैल्यू हमारी आ जाएगी बी इक्वल थ्री। ठीक है, बी की वैल्यू अब हमारी कितनी हो गई थ्री, बी की वैल्यू हमारी कितनी निकल कर आ गई थ्री। अब हमें ए की वैल्यू निकालनी है, तो ए की वैल्यू निकालने के लिए आप Direct क्या कर सकते हैं, एक्स क्यू के कॉफिशिएंट को इक्वल कर सकते हैं, तो ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी टू। हम लिख देते हैं देखिए, तो equating the coefficient of x cube of x cube on both side, जो इक्वेशन फर्स्ट दे रखी है हमें उसकी, तो of both side of equation first, तो जब कॉफिशिएंट को इक्वल करेंगे तो ए की वैल्यू हमारी कितनी निकल कर आ जाएगी टू। तो ये ए बी सी डी सारी जो हमारी वैल्यू निकल कर आई हैं उनको हम किस में रख देंगे इक्वेशन फर्स्ट में। तो put the value of value of A B C D in equation, किस इक्वेशन में रख देते हैं हम इन चारों की वैल्यू को, इक्वेशन फर्स्ट। तो इक्वेशन फर्स्ट क्या है हमारी, इक्वेशन फर्स्ट थी two x cube minus three x square plus three x minus ten equal a x cube, ये factorial notation, फैक्टोरियल फंक्शन हो गया ये x cube plus b, bracket में ही लिखते हैं हमेशा इसे, एक्स की पावर टू ब्रैकेट में प्लस सी एक्स की पावर वन प्लस ये हो गया हमारा डी। ए बी सी डी की वैल्यू को रख देते हैं यहाँ पर, तो ए की वैल्यू हमारी कितनी है टू, तो two x cube plus b की वैल्यू हमारी कितनी निकल कर आई थी अभी लास्ट में, बी की वैल्यू हमारी निकल कर आई है थ्री, सी की वैल्यू हमने निकाली है टू प्लस टू एक्स वन और डी की वैल्यू हमारी कितनी निकल ली थी टेन। तो ये सारी वैल्यू हमने लिख दी हैं। तो इसी तरह ये इसको हम इस तरीके से किस में लिख सकते हैं, factorial notation के फॉर्म में लिख सकते हैं। तो ये हमारा factorial notation के फॉर्म में लिख गया है। अब, अब हमें इसका डिफरेंस और निकालना है। डिफरेंस निकालने के लिए जो हमारा डिफरेंशिएशन का रूल होता है क्या होता है, देखिए इसका जब हम निकालेंगे तो आपने, मैंने अभी आपको पिछली वीडियो में बताया था कि डेल्टा, इसमें साइड में थोड़ा लिख देती हूँ, देखिए डेल्टा एक्स की पावर जो एन होता है ब्रैकेट में, उसको हम किस तरीके से लिख सकते हैं, उसको हम लिख सकते हैं n h x n minus one. ठीक है, इस तरीके से हम लिख सकते हैं। तो यहाँ पर एच की वैल्यू कितनी है, वन, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा n x n minus one. तो जब एक बार इसकी निकालेंगे, इसका डिफरेंस निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, तो by the rule of, by the rule of simple differentiation, क्या रूल है हमारा, जब हम डेल्टा एफ एक्स करेंगे, ये हमारा एक्स एफ एक्स है, जब डेल्टा एफ एक्स निकालेंगे, एक बार निकालेंगे तो फैक्टोरियल का कैसे निकालते हैं, पावर आगे आ जाता है और थ्री माइ और पावर में से वन माइनस हो जाता है, तो ये हो जाएगा टू डॉट थ्री एक्स और एन माइनस वन हो जाएगा, तो थ्री माइनस वन कितना होगा, टू, प्लस इसी तरीके से थ्री डॉट टू पावर में से वन माइनस हो जाएगा तो ये कितना हो जाएगा, वन, प्लस ये हमारा आगे आ जाएगा तो यहाँ पर पावर कितनी बचेगी, जीरो, टू एक्स जीरो, इसकी वैल्यू वन होती है, ये हमारा जीरो हो ही गया, तो ये कितना हो जाएगा सिक्स एक्स टू, हमेशा ब्रैकेट में लिखना है, ये बिल्कुल मत भूलना, आपके मार्क्स कट जाएंगे नहीं तो। तो थ्री टू जा six x one plus two. अब दोबारा निकालते हैं del square f x, same इसी तरीके से पावर आगे आ जाएगी, सिक्स टू जा ट्वेल्व, ऊपर कितना बचेगा one, twelve x one plus ये आगे आ जाएगी तो ये हो जाएगा हमारा सिक्स। अब दोबारा निकाल लेते हैं डेल्टा क्यू एफ एक्स, ये आगे आएगा ट्वेल्व और एक्स की पावर जीरो हमारा कितना हो जाएगा वन, तो ये हमारा कितना आ गया डिफरेंस इसका ट्वेल्व, तो ये हमारा आंसर हो गया। तो ये हमारा फर्स्ट मेथड कंप्लीट होता है। अब हम देखते हैं सेकंड मेथड। मेथड इसको हम डिटैच्ड कोफिशिएंट भी बोलते हैं या फिर आप इसको सिंथेटिक डिवीजन भी कह सकते हैं। तो देखते हैं क्या है हमारा सेकंड मेथड, इसको कैसे अप्लाई करते हैं। और ये वाला जो मेथड है इस वाले मेथड से ज़्यादा ज़रूरी है, तो इसको आप अच्छे से समझें। अब हमारा सेकंड मेथड है सिंथेटिक डिवीज़न, काफ़ी इंपॉर्टेंट मेथड है ये भी। तो इसको भी हम एक क्वेश्चन के थ्रू समझते हैं कैसे अप्लाई होता है, एग्जाम में आ सकता है ये वाला मेथड, तो अच्छे से देख लें आप इस मेथड को।
तो हमारा क्वेश्चन है represent the function f x equal x की power four minus twelve x cube plus forty two x square minus thirty x plus nine. इसको हमें factorial notation के फॉर्म में इसको लिखना है और साथ ही में जो इसका सक्सेसिव डिफरेंस है उसको भी हमें factorial notation के फॉर्म में लिखना है। तो देखते हैं इसे कैसे लिखेंगे। तो आइए, तो इसके लिए हम लेट कर लेते हैं। ये एफ एक्स तो हमारे फंक्शन दे रखा है, इसको हम किस तरीके से लिख लेते हैं, इक्वल ए, ए हमारा एक कांस्टेंट है, एक्स ब्रैकेट में फोर। ये हमारा क्या बन गया, अब हमारा ये फैक्टोरियल फंक्शन बन गया है। ये फैक्टोरियल फंक्शन को अभी बताया ब्रैकेट में ही लिखा जाएगा, प्लस बी, अब एक्स क्यू को तो एक्स थ्री प्लस आगे भी लिख लेती हूँ मैं, C x two plus D x one plus E. ठीक है, तो अब हमें इस मेथड से निकालेंगे तो क्या करना पड़ेगा, A B C D E इन सभी की वैल्यू निकालेंगे। इसको हम प्रीवियस मेथड से भी कर सकते हैं और इस मेथड से कैसे होगा, हमें इसके लिए एक टेबल बनानी पड़ेगी। इस मेथड के लिए हमें एक टेबल बनानी पड़ेगी, वो कैसे बनती है तो देखिए आप। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ करते हैं। फिर ये जो कॉफिशिएंट है हमारे, ये एक्स फोर एक्स क्यू, इसको हम लिख लेते हैं। जैसे यहाँ पर ये कितना है, वन है, इसके कॉफिशिएंट एक्स फोर का वन है, वन लिख लेंगे। इसका कितना है, माइनस ट्वेल्व, माइनस ट्वेल्व लिखेंगे। फिर फोर्टी टू, फिर है हमारा माइनस थर्टी और फिर है हमारा नाइन। ठीक है, तो इन कॉफिशिएंट को लिख लेते हैं। फिर इसके बाद क्या करते हैं, हम यहाँ पर वन लिखते हैं, वन, और इस वन के नीचे हम ज़ीरो लिख लेते हैं। जो पहला टर्म होता है उसके नीचे हम क्या लिखते हैं, ज़ीरो। फिर ऐसे करते हैं, ये जो वैल्यू आती है, ये जो हमने एक टर्म छोड़ा है, ये किसकी वैल्यू होती है, ई की। जो हमारा लास्ट टर्म होगा उसकी ये वैल्यू होगी। अगर यहाँ पर लास्ट टर्म डी है या कुछ भी है जो लास्ट कांस्टेंट है उसकी ये वैल्यू होती है, तो ई की वैल्यू हमारी कितनी निकल कर आई है, नाइन। फिर इसके बाद में वन के नीचे हमने ज़ीरो पुट किया, फिर इसको हम ऐड करेंगे, वन और ज़ीरो कितना हो जाएगा, वन। ठीक है, अब हम इस वन और इस यहाँ पर जो भी डिजिट आएगी और इसका हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे। तो वन वन जा वन, तो यहाँ पर अब हम क्या लिख देंगे, वन। अब इसको और इसको हम क्या करेंगे, प्लस करेंगे, तो माइनस ट्वेल्व और वन कितना हो जाएगा हमारा, माइनस इलेवन। अब इस वन से इस माइनस इलेवन को मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, माइनस इलेवन। माइनस इलेवन को हम यहाँ पर लिखेंगे। अब फोर्टी टू और माइनस इलेवन को जब हम ऐड करेंगे तो हमारा कितना आ जाएगा, टू में से वन थ्री, और यहाँ पर आ जाएगा हमारा थर्टी वन। ये थर्टी वन हो जाएगा। अब इस थर्टी वन को किससे मल्टीप्लाई करेंगे, वन से। थर्टी वन को मल्टीप्लाई करेंगे वन से, तो यहाँ पर अब क्या आ जाएगा, थर्टी वन। थर्टी वन वन जा थर्टी वन। अब इन दोनों को ऐड करेंगे तो हमारा क्या आएगा, इन दोनों को ऐड करने के बाद वन, ठीक है, वन आ जाएगा। अब सेम ऐसे ही यहाँ पर लाइन ड्रॉ कर लेंगे। ये जो वैल्यू होगी इससे एक पहले वाले कांस्टेंट की होगी डी की, ये ई की है तो ये डी की वैल्यू हो जाएगी। अब यहाँ पर हम टू लिखेंगे और जो फर्स्ट डिजिट आया उसके नीचे हम ज़ीरो लिखेंगे। फिर वही जैसे हमने ऊपर ऐड किया है वैसे ही इसको ऐड करेंगे, तो वन और ज़ीरो कितना हो जाएगा, वन। टू से मल्टीप्लाई करेंगे अब टू का वन से तो कितना होगा, टू। अब माइनस इलेवन और टू ऐड करेंगे तो हमारा हो जाएगा माइनस नाइन। अब माइनस नाइन का टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना होगा, माइनस एट्टीन, तो माइनस एट्टीन लिख लेंगे। और माइनस एट्टीन और इसे थर्टी वन को जब प्लस करेंगे तो हमारा कितना आएगा, इलेवन में से एट माइनस करेंगे थ्री, और यहाँ टू में से वन यहाँ पर हमारा बचेगा थर्टीन, ठीक है, ये आ गया। अब हम यहाँ पर थ्री लिखेंगे, इसके नीचे ज़ीरो लिख देंगे और इसके एक टर्म को छोड़ के हम ऐसे लाइन ड्रॉ कर लेंगे। ये हमारी किसकी आ गई वैल्यू, सी की। ये हमारी सी की वैल्यू निकल आई है। अब वही जैसे ही हम करते हैं इसको और इसको ऐड करेंगे तो वन आ जाएगा। अब थ्री का वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना होगा, थ्री, थ्री लिख लेंगे। अब माइनस नाइन और थ्री को जब हम ऐड करेंगे तो हमारा कितना आ जाएगा, माइनस सिक्स, माइनस सिक्स आ जाएगा। अब क्या करेंगे हम, वही सेम जो ऊपर कर रहे हैं, यहाँ पर क्या लिख लेंगे, फोर, यहाँ पर ज़ीरो, ये यहाँ पर हमारा कितना आ जाएगा, ये वाली वैल्यू हमारी कितनी किसकी हो गई, बी की। अब जब वन और ज़ीरो ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, वन, और ये वैल्यू हमारी किस किसकी हो जाएगी, ए की। तो ये अभी ये हमारे जितने भी सारे कॉफिशिएंट हैं ए बी सी डी ई, ये जो कांस्टेंट टर्म है उन सभी की ये वैल्यू आ गई है। तो इन सभी की वैल्यू को हम किस में रख देंगे, इक्वेशन फर्स्ट में। ये हमारी क्या है, इक्वेशन फर्स्ट। तो put value of, putting value of A B C comma D and E in equation first. जब फर्स्ट में पुट करेंगे, फर्स्ट इक्वेशन है हमारी, उसमें हम पुट कर देंगे। तो फर्स्ट इक्वेशन क्या है, x four minus twelve x cube plus forty two x square minus thirty x plus nine equal, A की वैल्यू क्या है हमारी वन, तो वन पुट करेंगे, एक्स की पावर ये फोर हो जाएगा ब्रैकेट में, फिर प्लस बी, बी की वैल्यू है हमारी माइनस सिक्स, तो माइनस सिक्स एक्स क्यू हो जाएगा, प्लस सी की वैल्यू हमारी कितनी निकल कर आई है, सी की वैल्यू हमारी निकली है थर्टीन, तो वो पुट करेंगे, तो प्लस थर्टीन ये हो जाएगा एक्स टू प्लस डी की वैल्यू हमारी निकल कर आई है वन, तो एक्स वन, और ई की वैल्यू जो हमारी निकल कर आई है वो कितनी है नाइन। तो ये सभी हमने ये पुट कर दिया। तो ये क्या है हमारा, हमारा ये आ गया हमारा factorial notation के फॉर्म में। ये हमने पॉलिनोमियल factorial notation के फॉर्म में लिख दिया। अब इसका जो सक्सेसिव डिफरेंस है उसको भी हमें किसके फॉर्म में लिखना है, factorial notation के फॉर्म में। तो जैसा सेम प्रीवियस क्वेश्चन में किया है वैसे ही हम इसमें करेंगे। तो डेल्टा एफ एक्स निकालेंगे, डेल्टा एफ एक्स इक्वल इस वाले का निकालेंगे, तो ये क्या हो जाएगा हमारा, ये पावर आगे आ जाएगी, बताया मैंने आपको फोर एक्स, और ये फोर माइनस वन कितना हो जाएगा थ्री, और ब्रैकेट में ही लिखना आप इसे। अब ये सिक्स थ्री ज़ा एटीन और ये हो जाएगा एक्स टू प्लस ये हो जाएगा थर्टीन टू ज़ा ट्वेंटी सिक्स एक्स वन, ये हो जाएगा एक्स जीरो, तो ये होगा हमारा वन। अब आगे निकालेंगे डेल्टा स्क्वायर एफ एक्स, तो फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व हो जाएगा ये x two minus eighty two ज़ा thirty six x one plus ये हो जाएगा हमारा ट्वेंटी सिक्स। नेक्स्ट है डेल्टा क्यू एफ एक्स, तो ट्वेल्व टू ज़ा twenty four x one minus ये हो जाएगा थर्टी सिक्स एक्स की पावर जीरो ही हो जाएगा। फिर हम निकालेंगे डेल्टा फोर एफ एक्स, तो ये कितना हो जाएगा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर, फिर ये एक्स की पावर जीरो की वैल्यू हमारी वन ही होती है। तो ये हमारा आंसर निकल कर आ गया ट्वेंटी फोर, और ये हमने क्या लिख दिया, factorial notation के फॉर्म में लिख दिया। तो आई, आई होप आप सभी को ये वीडियो अच्छी लगी हो, और अगर आपको ये वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगी है, थोड़ी भी हेल्पफुल है, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरा सपोर्ट करें, जिससे मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही वीडियो लाऊं। Thanks for watching.